नमस्कार आपदिख रहे हैं जासींदी बैहों गौतम ठाकर अभाम की अवाज मिकबार फिर आपका स्वागत है हम बात कर रहे हैं जनाव राजनीती को लेकर कल की अगर हम बात करें करल रविवार का दिन था वो दिन था जब दिल्ली के CM ने यानि के अर्विंद केश्रिवाल ने तीसरी बार शपत ली है तो हम तमाम चीजों को लेकर लोगों से जान रहे हैं ये माइने नहीं रखता कि क्या उन्हें राजनीती में दिल्चस्पी है क्या वो राजनीती को डीपली देखते हैं लेकिन वोट देने का अधिकार हर किसी के पास है तो वो किसी भी स्टेट का हो वो इन दो चेहरों के बारे में क्या सूचता है, हरविंद केश्रिवाल और PM नरेंद्र मोदी, कुछ लोग ये भी सूच रहे होंगे कि क्या इनका कोई comparison भी बनता है, लेकिन अगर हम अपने दिल्ली की बात करें, राजधानी की बात करें, तो comparison कहीं न कहीं बनता है, क्योंकि BJP जहां बहुमत से जीती है लोगसभा के चुनाव, दिल्ली विधान सभा के चुनाव में उसको महज आठ सीटें ही मिल पाई है, तो हमने कुशिश कही है कि यहां पे जो दिल्ली वाले हैं, उनसे ही मुलाकात हो गई है, तो क्यो ना उनसे ही जाने कि आखर दिल्ली में अर्वेंद केज़िवाल जिस तरीके से जीते हैं कल उन्होंने शपत भी ले ली है तो वो क्या चीजे रही क्या गणित रहा क्या वो जिस तरीके से कई लोग ये भी कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो अरविंद की जिवाल है भले ही उन्होंने डेवलप्मेंट की डेवलप्मेंट के एक मॉडल के साथ वो आगे चले और चुनाव भी उन्होंने उसी मुद्दे पर लड़ा लेकिन कहीं ना कहीं और प्रावेट प्रावेट जॉबगत और विंदर सिंघ लिसे डिली से क्या करते हैं सर्थ टोड़ा सट विल्ली को लेकर बात करते बहुत अरवेंद कीशिवाल शबसे पहला सवाल यह कि कि या डूट था कि वो दुबारा रिपीट करेंगें बिलकुल नहीं और गरेंगे लोकेल पीपल्स की, सो कहीना कि हर एक को फायदा हो रहा है, चाहिए वो free दे रहा है, नहीं दे रहा है, कुछ भी है, हर family इस समय साल का 25-30 सीर पर पचाती है, मेरी हो, किसी की भी हो, चाहिए वो आपका विजली का बिलो, पानी का बिलो, आपका ट्रैवलिंग कॉस्ट हो, हॉस्पिलाइजेशन हो, एजुकेशन हो, हर चीज पर गईना कि कोई बंदा सेफ कर रहा है. तो दिल्ली में आपको रहते हुए कितने साल हुए? मैं पैदा ही वहीं पुगाला. अब पैदा ही दिल्ली के ही सिटिसन है, तो आपने हर एक पार्टी की सरकार वहाँ पे देखी है, जिन्हों ने भी वहाँ रूल किया, तो क्या कहेंगे, क्या यह जो मॉडल है डिवलप्मेंट का, पिछली सरकारे नहीं लाई थी, क्योंकि जहां तक बात करें, डिवलप्में पैसे जमाग रहे हैं, तो आपने बताया था कि आपकी वाइफ जो है, वो टीचर भी है, तो क्या सारा, गॉर्मेंट स्कूल का क्या सारा? क्योंकि बढ़ाने कोशिच भी करता था, वहीं पर उसी समय रोग दिया जाता था, चेंजिस हैं अच्छा, आप में से कोई किसी स्पेसिफिक पार्टी को सपोर्ट करता है, पहले ना, अभी तक आप ही है, अभी तक आप, देखो, वी बेसिकली डील कि हां कि जो बंदा काम कर रहा है ना, उस हिसाब से उसको वोट दिया जाए, अगर हम टोटल, अगर हम सेंट्रल की बात करें तो हमने बीजेबी को वोट दिया था, क्योंकि कॉंकि कॉंग्रेस के पास और आम आदमे के पार्टी कोई चैरा नहीं था, हमने वहां किया, ठीक है, ऐसा निये कि इम कि अगर आप देखो कोई भी बंदा, अगर आप एक रफली केलकुलेशन लोगे ना, मैं पिछले काफी टाइम से अपना बिजली का बिल जीरो दे रहा हूं, अगर आ भी रहा है तो मातर डेट सो, दोसो कुछ भी आता है, इस से उपर नहीं आता है, ठीक है, अगर आप देख अगर कोई दे रहा है, तो आम जंदा को इससे बहुत अराम है, अगर मैं साल का देखूं तो बारा पंच साथ, यानि कि अगर आपको दे रहा है, फ्री का दे रहा है, तो आपको क्या दिक्कत है, बीजे भी बोलती है, कि सीधी सी बात है कि हमें आप वोड़ दो, इस बार क उनके मैनिफेस्टों में था कि आप हमार को इस बार का वोड़ दो, हम भी ये काम करेंगे, हम इतनी यूलिट आपको देंगे, इतना फ्री देंगे, आज 10 साल बाद आपको क्यों याद आई है, ये चीज आपको पहले भी याद आ सकती थी, ठीक है, सीधी सी बात है, आप देखोगे, अगर चलो मैं भी यह कहता हूँ, आप किस बेसिस पे आपको क्लेम करते हो, पार्टी कभी भी कोई नहीं आती है, तो क्या बोलती है, कि भई मैं यह आउंगी, तो मैं यह करूंगी, मैं यहां करती हूँ, आप स्टेट में हो, अब करत कर रहे हो ना, आपने आपको लगता है कि मुझे वोड़ देना चाहिए तो मुझे वोड़ दीजी और यह कहना मैं मोधी जी और पापना अमित राजी सारा टाइम शाहिनफाग करते हैं अरे सेकिंड मुद्द उठालो आप अभी भी देख लेना इतना शाहिनफाग पर मुद्द उठाय जा रहा है संव क्योंकि उनके बसको यह टॉपिक नहीं आज शाइन बाग को हटा दिया जाए तो उनकी इतनी रैली के अंदर को उन सब टॉपिक नहीं था जब तुम्हार पास कोई टॉपिक ही नहीं है तुम्हार पास कुछ भी नहीं है तो किस बेजिस पर हमार को वोट मागना आए जोना चाहिए था कि आप एक मॉडल तयार करें वो नहीं था इस वज़े से जो है आगर मैं बात करूंगा डेली में आपको हर जगा पे आपको सीटीवी कैमरा मिलेंगे उसने बोला था बोलते सारे हैं आज तक हमने कभी देखा मैं अभी तक नहीं देखे थे किसी ना लगा क प्रती है रिस्पेक्ट है वो कर रहे है उस चीज के लिए और अगर तुम देखो अगर आपने रोल मॉडल एक कंपेरेजन में अगर देखो ऑपने चूज किया था वह क्या नाम तो अनका मनोश्तिवारी जी ठीक है ना आप एक चीज देखिए उन्होंने एक दिन दो दिन पहले ट्वीट करके बोलते हैं कि हम 55 सीट्स तो आई गए ठीक है आपके इतनी बड़ी स्टेट्मेंट्स इंगे 55 सीट्स आगे जबकि मोधी जी और रमिशा जी ने पूरा जोर लगा रहा है कि उनको पता था कि बड़ी कड़ी टक कर रहा तो आप निकले तो बिलकुल भी नहीं आपके पास जो इस बार की जो पान सीटे हैं यह ना पिसली बार 67 थी इस बार 62 है जो पांच सीटे आपने लिया ना वो शाहिन बाग करके लिए आपके पास तो वह भी कुछ नहीं था आप तो अगर यह शाहिन बाग का मुद्दा ना होता तो में भी 72 70 के अंदर सो क्या अब इसको इस नजरिये से दिखा जा सकता है कि कही ना कहीं आप फिर से अपना वो सपना परधान मंत्री बनने वाला कहीं ना कहीं अरविंद की श्रिवाल देख रहे हैं अब नेक्स्ट आएगा पंजाब उसके बाद धीरे दीरे दो तीन स्टेट से अपने आपको प्रूफ करो ना पहले प्रूफ करो में अगर वह प्रूफ कर रहे हैं तो आप फेल हो रहे हो तो नहीं कर सकते हैं एक मेरा आपके माध्यम चैने चोटा सा सेशेशन है शायद में भी काफी लोग देखें इसको तो बात पता लगेगी पिस एक केजरी वाल सर ने एक गलती ज़रूर की थी कि वो एक टाइम पर अपने आप बिल्कुल सिक्का जमा बैठे थे लेकिन लंबा प्रॉस्पेक्ट सोचने के चक्कन में इनीशली बहुत तेजी से बागे आप जब तक आप पहले की तरह से मुग की खानी पड़े अगे देखो अभी क्या है अब उनको गे जब रभी स्टहर पडिली में आएगा चब ब्रशा ओप प्रहर को कर चलो-एंच्छे में मुद्दा नहीं है को और चहरा भी नहीं जिए और बस और कुछ नहीं और हिंदू-मुसल्मान रहेगा और वो को भी जिंदगी वह उससे आगे नहीं पर सकते हैं अच्छा मैं एक चोटी सी बात और बोलता हूं सब मेरे को ना मैं कहीं भी बैंक में था मैं दो तीन जगा फसा भी इस मामले में लोगों ने मेरे को बोले लगे कि हमें हिंदू ता बचानी है हिंदूता बचानी आरे बाबा एक बात सुनों मैं चोटा आपको एक रफली कैलकोलेशन हां इसका बिल्कुल क्रिस्प जेता हूं हिंदू की पॉपुलेशन कितनी है 80 परसेंट कि मुसल्मानों की प्रॉपटी कि परसेंटेज कि तुम 80 परसेंट रोके हमें हिंदूता बनाने हैं हिंदूता बच्ची हुई है भई मरना तो हमें चाहिए रोना तो हमें चाहिए हमी नहीं रो रहे तुमारे लिए उपरसे हम जाके मुसल्मानों को भी सबूट करें आरे तुम चाहां क्या रहे हैं पहले सोचो clarity of thoughts लाने की ज़रत है ज़राब का कहना है और अर्विंद केशिवाल जसे तरीके से तीसरी बार प्रधान मंतुरी बने कल उन्होंने शपत लिये तो कहीं ना कहीं अब लोगों के दिमाग में भी ये भी है कि आने वाले चुनावों में क्या वो आगे बढ़ने की सोचेंगे एक मॉडल तो प्रधी राजनीती करते हुए अब वो नजर आएंगे तमाम चीज है जनाव जिनका जो जवाब है वो आने वाले वक्त में जरूर मिलेगा लेकिन आज कुछ सवाल हमारे हैं जो हम आम लोगों से जानने की कोशिश कर रहे हैं तो एक चोटा सा ब्रेक ले ले लेते हैं जल क्या वो चीजे थी क्या वो गणत था जो उन्होंने बठाया और वो तीसरी बार दिल्ली के जो हैं वो मुख्यमंत्री बने हैं और क्या वो अब राश्रवाद का मुद्दा उठाने वाले हैं क्या बाकी स्टेट्स में जिस तरीके से उन्होंने जो अपना पुराना सपना तो वह पूरा करने के लिए पंजाब, अर बाकि स्टेट्स में भी अपना कभजा करने की कोशिश करेंगे, यानिकि अपनी सियास्थ चमकाने की कोशिश करेंगे, तो कुछ और लोग मेरे साथ हैं। एक मैं सवाल उठ रहे हैं कि ये कही न कहीं न को फायदा दिया जाय ś% वार्ब पहुंचाई है तो यह पूरी तरह से टोटली गलत होँ यह बाद कि पहले तो एक दर्म को चूस कर सबूथे हो तो आप अपनी पकट रकागी हैं आप फट हंदु कि भूड कीशटाइं इसके बाद तो तो यह तो तो आप एक धरम पर बख़ के हो साड़ बात मुस्रीत करें धर थेकर जिता है तो यह धरम पता हीोगा कि बहुत सारे करना a और्यायर वीडियो वहां पर वाहं पर पॉइंट कर आ रहा है कि वहां पर, रिपोटर जा के पता कर रहे हैं कि हाँ की आपको बिर्यानी भीएर और खाना पी कहां से आ रहा रहा है, तो वह कहरेंगी अल्ला की दें आप कुछ वीडियो reconst देंखु Xu, केजरिवाल वाहं पर पहुँच हा रहा था तो इस पर कुछ पुछ्टी आपकी है आपका कुछ शॉरटी है वहां से केजरिवालिवाल भी आ रहा था कि आपको कहने है तो पॉइंट अपकर पॉइंट ओप के अगर जा रहे तो उस दिन उन्हों ने जूट्त नहीं दो पहले हैं कि अगर आप किसी धर्म को मान रहे है तो परफेक्टली मानो ना उसकी सुच्छता उसकी धार्मिकता को पहल दो जब आप पहली नहीं दे सकते तो उस धर्म के अंदर मानने का क्या पूइंट है पूरा वीडियो देखा था शुरू सेंट कि वो बस पैर उतारे और बीच में कोई कट नहीं था इसी इसको ध्यान दिया था कोई कट नहीं था बिल्कुल भी कटनी था उसमें उसमें क्यािका उन्होंने अपनी चपल उतारी मंदिर में के चापल उतारी साथ की साथ आपको लगता हिंको इन चीजहों का फैदा हुआ बहुत ज्यादा फाइदा हुआ कि उन्हों ने अगर हिंदू के पास जा Royal came जो जो एक मुद्दा रखा था कि हम काम के उपर जीत रहे हैं काम के उपर बात कर रहे हैं तो उस चीज का कहीं कोई फैदा नहीं हुआ जिसमें उन्होंने जो मोडूल बनाया है कि अगर राद विराद अगर कोई एक्सिडेंट हो जाता है तो एक तो उनको फ्री फैसिलिटी मिलेगी जो परसन उसको लेके जाएगा उससे कोई क्वेस्चन या कोई कारवाई नहीं पूछी जाए क्योंकि आजकल अपने देश में सबसे ज्यादा क्या चलता है कि जो एक्सिडेंट के दौरान उसको बचाने के लिए उस्पेटल लेके जाता है तो यह सबसी चीज मिरे को अच के जिवाल दे रहे हैं दिल्ली में तो वो टेक्स की बरबादी है इसमें दो पॉइंट होते हैं फिर्स्ट कि आपको पहले यह देखना चाहिए कि कौन सा प्यूपल प्यूर है कि किसको जदा फैसिलिटी की जुरूरत है अगर हम देखे कि अगर मैं स्टेंडर लेवल का तो में आपके रहे कर सकता है तो मुझे क्या सफर करना चाहता है तो जाइस लोग वहां पर दिली में ऐसे है जो अपने स्टेंड से काई उपर के लेवल की जिसमें लेडिस भी आती हैं जैंस्वी आते है तो उसमें एक पीछे वीडियो वाइरल हुई है एक मैम की ती जो में conductor बोलता है उनको की अपकी टिकट के कोई पैसे नहीं लगेंगे वो चैथी है कि मैं टिकट फरी लेना ही नी चाहती कि यह उनको दो ना जो एक उनकर पाते हैं उनके लिए फाइदे मन् сос ripping जो ओल्ल रेडियो उसको बाई कर चुके हैं अब चलिए वो मुख्यमंतरी तो बन गए है अब चाहें वो धर्म के नाम पर बने हो चाहें डेवलप्मेंट के नाम पर बने हो तो आपको लगता है कि यह जो मॉडल उन्होंने तयार किया दिल्ली का जैसे कि आपने कहा कि फ्री की थी मुख्यमंतरी परदान मंतरी बनने के लिए पंजाब में आपके आने के चांसित काफी ज्यादा हो चुके हैं अगर मैं 70% बात करूं तो आपके आने के चांसित क्योंकि उसमें क्या है कि उन्होंने पहले बीजीपी को भी 10-15 साल उन्हों ने दिया पंजाब गवर्म चलती है जिसमें आज की पीछे बारिश होई थी बारिश के दोर्यान एक हवलदार गडर में गिरने से उसकी मौत होगी तो जहां पर वो अपने ही शेयर को ने डिवल्प नहीं कर पाए कहां वो पंजाब को डिवल्प कर पाएंगे तो पंजाब के लोगों को इस बार यह बरबाद हो रहा है वहां पर अगर इसमें इंडिया में तीन जो अपनी चल रही हैं क्या बोलते हैं उसको तीन अपना चुनावन निती चल रही है जैसे बी-जीवी की बात कर लीजिए सरकार गी तो थी बी-जीवी और ओगी और अपना आप की पार्टी होगी अब जब ब पॉइंट का इसमें यह बनता है कि जैसे कि हॉस्पिटल की फैसिलिटी उन्हों ने वहां पे दिया अभी पीछे के ना उन्होंने अमरिंदर कैप्टन अमरिंदर शिंग जी ने एक पोईंट रिजाइस कि उनको फ्री सर्विस मिलती तो उन्होंने अट टाइट भूद कर दिया अउन्होंने देखते कि अचया आपकी पार्टी जाहाए और चाहिए रहे हाँ आप दोस्ता नाउन मतलब आप भी मानते हैं आपको फ्री चीज़े चाहिए नई फ्री नहीं चाहिए पिर क्या चाहिए जो हमारे आंके जैसे आप पीजी आई विगारा है हॉस्पिटल जो भी है मतलब उन्हें आप कभी भी चले जाओ रोड के उपर ही लोग बैठे हुए हैं सब कुछ वहीं प करन ऐसा दोफस्टा सी नज़र के पंजाब चिरी ए एऔह बीधिक नाधिया रही हैं अजिया है रही हो रात-फुल रात-ब's up क्या है आद नहीं यह जो पहले था वह आभ नहीं तो यह जो आम आदमी केज़ी वाल जीता है कुछ लोग कह रहे हैं कि TRACS की वरबादी करके पर देख रहे हैं पड़ा लिखा अदमी है एक तो आई टी कमिशनर उसने रिटायर्मेंट लिए उसके बाद जितना पैसा उसने कुलेक्ट के उसने पारी पकड़ें दिली के और नसली उनसे गिया उनके बाद बोला आप टेक्स तो हम आपको सूलते देंगे उसने उनके जो हमारे संपर्क है उनका वहां पर एक आफिस है डेली में तो वहां पर उसने 40 आइटम ऐसे हैं जिनकी लिस्ट बनाके दी या और उसने वीडियो बेजा सा कहता देखो बाई साभी यहां पर हर एक चीज 50 रपे में मेरे साटिव के बनवाना लाइसेंस बनवाना है मेडिकल क कोई है सब 50 रपे में और वो फोन करते हैं उनका टोल प्री नंबर है और सरकार का आदमी घर जाता है जहां इतने सोलियत मिले हम और क्या चाहिए कहीं यह कह सकते हैं कि जो आम आदमी पार्टी जीती है वो बीजेपी के रास्तों पे चलते हुए कि राश्वात के एक मुद को ने उसको चाहा ही नाम दे दी है आपको लगता है कि जो कहा जाता है क्योंकि चाहें वो मीडिया ग्रूप हो चाहें वो आम लोगों कहते हैं कि केजरी वाल ने बहुत जल्दी कर दी थी परधान मंतरी बनने का एक सपना देखने में कई स्टेट्स में एकदम से वो उतरे और करारी उन्हें खाने पड़ी तो क्या आप दीली को एक मॉडल बना कर वो सफना पूरा कर सकते हैं जो देखा मारों ब्रटाइए अच्छा तैसे एसे क्यों लोगों को राजनीती में निखी मिल्टाएए अब क्या है कि उनको चुनते हम Ini लोग हैं सर करें किया मजभूरी यह जो खड़ के दो आदमीं तो को बोट टो डालना ही पड़ता है क्या करें मजभूरी ना अगर कोई भी नहीं पसंद पो नह Courtney नपद नपद अब ये न नन नोट यीडिय project पैसा चलता है किसको बोट पागे पैसा दे कर दो पाजी पट जाएगी पतने वाली आम जनता ही है क्या लगता है कि आपका सर नाम जाना चाहूंगा बदा बाशेंग चोहान जी कहां के रहने वाले है राम प्राफूल बटेंडा डिस्टिक के हैं तो पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब के लोगों ने लोकसभा के चुनाव में पूरी तरीके से बीजेपी पार्टी को नकार दिया था और कॉंग्रेस को सपोर्ट किया था अब ही क्या फिर से समीकरण बदलेंगे आपको लगता है बदलना इस जाई है यह जैसे कि आम हालात देख रहो ना पंजाब के क्या है को भी काम नहीं रहा में कजिमी दार है किसाना हैं वहारा किसानी का बहुत मन्दा आजां फोई फसल का रेट नहीं अभी पीसे चे अमा पैसा देने के बाद भी काम नहीं हो रहा है किसी भी भाग में जाओ और पैसा भी ले ले लेते हैं और काम भी नहीं होता है तो एक आखरी सवाल और करना चाहूंगा कि सर की दिल्ली में अगर हम कहें तो कुछ लोग कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं धर्म को लेकर भी उसको वोट मिले हैं तो आपको क्या लगता है कि यह चीज देखो दार्म जैसे जो राजनीती है ना हम इसके पर ज्यादा तो नहीं जान की बात करें तो माल लेते हैं तलहाम गाओं के रहने वाले हम काम पड़े लिखे हैं जो दिल्ली शहर में रहते हैं वह बहुत पड़े लिखे लोग है वो किसी के है जैसे के हमरे गाओं में एक दूसरे के पीशे लाके तो वोट पाएंगे नहीं उन्होंने उनको अच्छा लगा के जरीवाल के जरीवाल ने बहां के काम किये इशीली बोट पाई यह नहीं पैसे सबी हिंदुवितान में बीजेपी बहुत अच्छी जीती है चिरफ एक राजनीती या बना राजदानी में दिल्ली में समेना बहां पर क्यों बहां भी जीत सकता था शुक्रिया सर क् अगर मुद्दे की बात करें तो मुद्दा यही है कि आखर 2020 का जो चुनाफ था जो दिल्ली के विधान सबद चुनाफ थे उसमें अरवेंद केजरिवाल ने तीसरी बार शपत ली कल रविवार का दिन और तीसरी बार उन्होंने शपत ली तो कहीं ना कहीं लोगों की दिम अगर मुद्दा आने वाले समय में वो आगे उठा सकते हैं और अपना जो सपना है प्रधान मंतुरी बनने का देश का उसके लिए वो जद्दो जहद कर सकते हैं तो जनाब यही थी आज के सफर की वो तमाम चीज़े तमाम बातें जो आप तक हम पहुँचाना चाहते हैं कि आखर दिल्ली का एक एहम चुनाव माना जाता है और उसमें बहुमत हासल करने वाली बीजेपी सरकार भी आठी सीटों पर सिमट कर रह गई तो जनाब अब देखे आने वाला समय क्या होता है बिहार के चुनाव आने वाले हैं कुछ साल बाद पंजाब के चुनाव भी है तो आने वाले समय में क्या होगा वो वक्त बताएगा तब तक के लिए जनाब मुझे ही आनि गौतम ठाकुर्प को दीजे इजाज़त एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी नमस्कार